नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। दोस्तों, हाल ही में Japan और Australia के बीच ऐतिहासिक सुरक्षा समझौता हुआ है। आइए जानते हैं इसके बारे में। Australia और Japan ने अपने सैन्य सहयोग को और गहरा करने और अधिक संवेदनशील खुफिया जानकारी साझा करने के लिए एक सुरक्षा समझौते पर हस्ताक्षर किया है। दोनों देशों के बीच हुए इस समझौते का एक प्रमुख उद्देश्य भारत प्रशांत क्षेत्र में चीन की बढ़ती सैन्य मुखरता का मुकाबला करना और तेजी से बदलती क्षेत्रीय सुरक्षा परिस्थितियों पर नजर रखना है। Australia के पर्थ में चल रही Australia Japan नेताओं की वार्षिक बैठक में इस समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। राइटर्स की रिपोर्ट की माने तो समझौता 2007 में हुए 15 साल पुराने समझौते का ही अद्यतन है। यह समझौता अगले दशक के लिए सुरक्षा सहयोग के लिए एक कंपास के रूप में काम करेगा। जापानी प्रधानमंत्री फुमियो Kishida ने दोनों देशों के बीच सुरक्षा सहयोग पर संयुक्त घोषणा के दौरान चीन या उत्तर कोरिया का नाम लिए बिना ही कहा है कि समझौता तेजी से बदल रहे सामरिक, राजनीतिक और क्षेत्रीय रणनीतिक माहौल की प्रक्रिया है। समझौते के तहत दोनों देशों ने सहमति व्यक्त की है कि उनके सैन्य बल उत्तरी Australia के साथ प्रशिक्षण लेंगे और रक्षा और खुफिया साझाकरण में सहयोग और मजबूत करेंगे। इस दौरान आपात परिस्थितियों के लिए परामर्श और अध्ययन पर भी सहमति बनी है। दोनों देशों के बीच जलवायु परिवर्तन पर चर्चा की गई और ये देश 2050 तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन के लिए स्वच्छ ऊर्जा तकनीकी में विशेष निवेश को बढ़ावा देने में सहमत हुए हैं। अभी Australia और Japan के पास वैश्विक जासूसी के लिए जरूरी खुफिया तंत्र, उपकरण और हाईटेक जासूसी उपकरणों की कमी है। Australia और Japan अमेरिका और भारत सहित सामरिक सुरक्षा वार्ता समूह क्वाड क्वाड्रेटल सिक्योरिटी डायलॉग का हिस्सा हैं, जिसे चीनी आर्थिक और सैन्य शक्ति की वृद्धि की प्रतिक्रिया के रूप में देखा जाता है। वर्ष 2020 के लिए ये चारों देश एक बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास मालाबार अभ्यास के हिस्से हैं।